दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर कथा की शुरुआत चल रही है mutual fund से रिलेटेड सारे डाउट, थीम बेस्ड इन्वेस्टिंग, जैसा कि सबको पता रहता है कि भाई कहाँ invest करें, कहाँ invest करें। अगर भाई अगर भाई mutual fund पकड़ भी लिया है तो हो सकता है कोई टेक्नोलॉजी फंड लिए है तो वो सारे टेक्नोलॉजी फंड लिए है, अगर कोई लार्ज कैप फंड लिए है तो वो पता लगा तीन चार लार्ज कैप फंड ही पकड़े हैं, स्मॉल कैप और मिड कैप उसने उठाया ही नहीं है, है ना। किसी ने हाइब्रिड फंड ले लिया है तो स्मॉल कैप और लार्ज कैप है ही नहीं उसके पास, ठीक। तो इस इन सभी समस्याओं का निवारण ये मेरे दो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तीसरा आज की डेट पे लार्ज कैप के बारे में आपसे चर्चा कर चुका हूँ, फ्लेक्सी कैप mutual funds के बारे में चर्चा हो चुकी है, इसी के साथ साथ मिड कैप की भी चर्चा हो चुकी है और आज चर्चा होने वाली है और कुछ mutual funds की भी चर्चा करेंगे स्मॉल कैप से रिलेटेड। स्मॉल कैप से रिलेटेड पहला जो mutual fund है वो रहेगा Axis small cap fund direct plan growth. तीन साल में कंपनी ने क्या गजब का स्मॉल कैप ने बम्पर रिटर्न बना के दिया है दोस्तों, इकतीस परसेंट का। पाँच साल में छब्बीस परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिया। इसी के साथ साथ अगर मैं इसके फंड मैनेजर की बात करूं तो फंड मैनेजर देखिए अनुपम तिवारी जी एंड हितेश दास जी। इसी के साथ साथ अगर मैं इस स्मॉल कैप mutual fund की कुछ और चर्चा करें, नंबर ऑफ स्टॉक्स जो ये फंड मैनेज करता है 78, टॉप थ्री टॉप थ्री जो सेक्टर्स हैं वो उसमें आपका 28% पैसा डिप्लॉय रहेगा। टॉप फाइव स्टॉक्स के अंदर आपका 20% पैसा डिप्लॉय रहेगा। टॉप टेन स्टॉक्स के अंदर 34% आपका पैसा डिप्लॉय रहने वाला है। इसी के साथ साथ एक्सिस स्मॉल कैप फंड की डायरेक्ट प्लान की कुछ और चर्चा करते हैं। लार्ज कैप में आपका पॉइंट फोर सिक्स परसेंट ही पैसा डिप्लॉय रहने वाला है। मिड कैप में आपका केवल छः परसेंट पैसा डिप्लॉय रहेगा। स्मॉल कैप में आपका फिफ्टी एट परसेंट रुपये को डिप्लॉय डिप्लॉय रहने वाला है। वहीं अगर मैं कुछ और चर्चा करें इस चीज़ की, एनएवी की बात करेंगे तो केवल इकहत्तर रुपये का एनएवी चल रहा है। एक्सपेंस रेशियो बहुत ही बहुत ही गजब का एक्सपेंस रेशियो पॉइंट फाइव वन परसेंट और कॉर्पस की बात करेंगे तो दस हज़ार नौ सौ बानवे करोड़ का ये टोटल कॉर्पस है। As compare to mid cap Kotak की अगर बात करेंगे तो उससे काफ़ी कम है, उससे काफ़ी कम है, लेकिन बेहतरीन है, स्मॉल कैप फंड में बेहतरीन है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, चूँकि एक्सिस mutual fund manager से रिलेटेड काफ़ी सारे काफ़ी सारी उलझने देखने को मिल रही हैं, तो आप एक्सिस को अवॉइड करके एस बी आई पे आ जाइए। चलिए मैं उसकी भी बात कर लेता हूँ। S B I small cap fund direct plan growth N A V एक सौ सत्ताईस रुपये, expense ratio point seven one. Corpus की बात करेंगे चौदह हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ का कॉर्पस है। इसी के साथ साथ मैं कुछ और एस बी आई की चर्चा कर लेता हूँ। यहाँ पर लार्ज कैप में आपका कोई पैसा डिप्लॉय नहीं रहता है, मिड कैप में आपका eight point two six percent रुपये डिप्लॉय रहता है, स्मॉल कैप में आपका fifty two point eight four percent रुपये डिप्लॉय रहता है। S B I small cap fund की चर्चा यहाँ पर चल रही है। S B I small cap fund direct plan की नंबर ऑफ स्टॉक्स टोटल इक्यावन मेंटेन करते हैं। ये टॉप थ्री सेक्टर्स में आपका फोर्टीन परसेंट रुपये डिप्लॉय रहता है। टॉप फाइव स्टॉक्स में आपका सिक्सटीन परसेंट रुपये डिप्लॉय रहता है। टॉप टेन स्टॉक्स में आपका थर्टी परसेंट रुपये को डिप्लॉय करते हैं ये। इसी के साथ साथ इनके अगर फंड मैनेजर की बात करें तो आर श्रीनिवासन एंड मोहित जैन जी। अगर आपको कोई और स्मॉल कैप फंड अच्छा लगता है तो आप उस पर जा सकते हैं ना। मेरा अल्टीमेटली पर्पस क्या है, थीम जरूर रखें आप, large cap, small cap, mid cap, flexi cap, hybrid, है ना, और इसके साथ एक दो डेट फंड भी डाल लें, ठीक है। इसी के साथ साथ मैं कुछ और चर्चा करूंगा SBI mutual fund के बारे में। तीन साल में इस कंपनी ने 33% का रिटर्न जनरेट करके दिया, वहीं पाँच साल में कंपनी ने 25% का रिटर्न जनरेट किया। अगर मैं जो अभी मैंने चर्चा करी स्मॉल कैप की, टोटल अगर ये दो फंड आपके पास मैनेज होते तो तीन साल में उन लोगों को इकतीस परसेंट का रिटर्न सी ए जी आर के हिसाब से मिला होगा, पाँच साल में थर्टीन परसेंट का रिटर्न मिला होगा। यही एडवाइजेबल रहता है कि किसी भी mutual fund में आप अगर एक बार इन्वेस्टेड हैं तो कम से कम तीन साल रुकें। तो ये फ्रेंड्स पूरी कथा यहाँ से समाप्त होती है। वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें। मेरा शेयर का चैनल का सब्सक्राइबर आपको दिख रहे होंगे, टारगेट मेरा वन थाउजेंड सब्सक्राइबर का, ये आपके बिना पॉसिबल नहीं होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में फिर से हाजिर हूँगा, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।